पंद्रह दिन भी आप इसका इस्तेमाल करके देख लीजिए, रिज़ल्ट आपको खुद ब खुद अपनी स्किन के ऊपर दिखाई देंगे। सर्दियों में हर तरह की स्किन ड्राई होने लग जाती है, लेकिन जिन लोग स्किन ऑलरेडी ड्राई है उनकी स्किन का तो बैंड बज जाता है। उनकी स्किन एक्सट्रीम ड्राई हो जाती है, इतनी ज़्यादा ड्राई हो जाती है कि चेहरे के ऊपर पपड़ियाँ सी बनने लग जाती हैं। वो अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपने फेस के ऊपर तरह तरह की चीज़ें लगाते हैं, लेकिन कुछ टाइम तो स्किन मॉइस्चराइज दिखाई देती है, लेकिन थोड़ी देर के बाद वो ही ड्राइनेस दोबारा से उभर कर बाहर आने लग जाती है, वो ही ड्राइनेस चेहरे के ऊपर दिखाई देने लग जाती है। अगर आपकी भी यही प्रॉब्लम है तो इस रेमेडी को मेरे साथ तैयार कर लीजिए। ये आपके चेहरे को सुपर सॉफ्ट बनाएगा, आपकी स्किन मक्खन की तरह हो जाएगी, स्किन की ड्राइनेस बिल्कुल गायब हो जाएगी, आपकी स्किन के अंदर एक नई जान आ जाएगी। तो देरी किए बिना चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए आपको मात्र तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे दूध के ऊपर जो मलाई जम जाती है, जब हम दूध को गर्म करते हैं और वो ठंडा हो जाता है, उसके ऊपर जो मलाई जम जाती है, हमने वो वाली मलाई का इस्तेमाल करना है। हम मलाई का कितना ले रहे हैं? चौथाई चम्मच। आप ताज़ी मलाई लेना, इसको आप एक हफ्ते तक बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। मलाई हमारी स्किन को अपने ही तरह सॉफ्ट और मुलायम बना देगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच glycerine. glycerine ज़रूर ऐड करना फ्रेंड्स, लेकिन अगर आपको glycerine सूट नहीं करती, कईयों का ये मानना होता है कि चेहरा काला पड़ने लग जाता है, ऐसा नहीं होता। glycerine तो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि ये हमारी स्किन के ऊपर नहीं रहती, ये स्किन के अंदर तक चली जाती है, अंदर से हमारे स्किन को मॉइस्चराइज़ करती है, अंदर से हमारी स्किन को नमी प्रदान करती है। तभी इसका इस्तेमाल करने से हमारी स्किन ड्राई नहीं होती। ठीक है जी, ये सिर्फ वो लोग यूज़ ना करें जिनको glycerine से एलर्जी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा ही चम्मच बादाम का तेल। बादाम का तेल हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, विटामिन ई से भरपूर है ये। अब हमने इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने बादाम के तेल का इस्तेमाल किया है, लेकिन अगर आप बादाम का तेल नहीं लेना चाहते तो आप नारियल का तेल ले लीजिए। फ्रेंड्स, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि नारियल तेल कौन सा इस्तेमाल करें। अगर आप मेरी मानो तो आप कोकोनट वर्जिन ऑयल लेकर रखो। आप वो वाला ऑयल मत यूज़ किया कीजिए जो बालों में लगाते हैं।
कोकोनट वर्जिन ऑयल को हम खा भी सकते हैं, इसीलिए वो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। आप लोग मुझसे पूछते हो कि हम वो वाला पैराशूट वाला यूज़ कर लें या जो बालों में लगाते हैं वो वाला इस्तेमाल कर लें, तो मैं ना बोलूँगी। अगर आप कोकोनट ऑयल यूज़ करोगे तो आप वर्जिन ऑयल ही यूज़ कीजिए ताकि आपकी स्किन को बेनिफिट मिले। देखिए हमारी ये क्रीम बिल्कुल तैयार है। अब इसको लगाना कैसे है? रात को जब भी आप सो पहले अपने फेस को वॉश कीजिए। मैं भी पहले अपने फेस को साफ़ करूँगी, उसके बाद मैं आपको इसको लगाना बताती हूँ कि कैसे लगाएंगे। तो चलिए सबसे पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए दूध ले रही हूँ। जिन लोगों की स्किन ड्राई है, अगर वो अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चा दूध लेंगे तो उनको ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि दूध नेचुरल तरीके से हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है। लेकिन अगर आप दूध नहीं लेना चाहते, आपको सूट नहीं करता, तो आप अपने किसी भी फेवरेट फेस वॉश से पहले अपने फेस को वॉश कीजिए या गुलाब जल से साफ़ कर लीजिए, लेकिन फेस को साफ़ करके उसके बाद ही आप इस क्रीम का इस्तेमाल कीजिए। देखिए मेरा फेस साफ़ हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आप रात को अपना फेस वॉश करके सोते हो तो आधी स्किन प्रॉब्लम तो उसी समय सॉल्व हो जाती है, इसलिए रात को सोते समय अपने फेस को वॉश करके ज़रूर सोया कीजिए। ठीक है जी, फेस साफ़ हो गया है। अब हम अपनी क्रीम में से थोड़ी सी क्रीम लेंगे। जैसे आप नॉर्मल अपने फेस के ऊपर अपनी क्रीम लगाते हो, सेम आपने वैसे ही इसको लगाना है। आप पहले इसको अच्छे तरीके से पूरे फेस के ऊपर फैला लीजिए। आप इसको नाइट में भी लगा सकते हो, डे में भी लगा सकते हो, लेकिन कई लोगों को मलाई से स्मेल आती है, इसीलिए वो चाहें तो सिर्फ इसको रात को भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन अगर वो इसका इस्तेमाल दो बार करेंगे तो उनको इसके रिज़ल्ट जल्दी मिलेंगे और बहुत अच्छे मिलेंगे। फ्रेंड्स, आप इससे anti aging मसाज भी कर सकते हो। आप यूज़ करके देखिए, आपको इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। आपने शायद सुना भी होगा, जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग थे वो ये बोलते थे मलाई फेस के ऊपर लगाने से pigmentation भी लाइट होती है। ये क्रीम हमारी स्किन की ड्राइनेस को तो दूर करेगी ही, इसके साथ साथ स्किन को सॉफ्ट मुलायम मक्खन की तरह बना देगी और हमारे चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करके स्किन को ब्राइट बनाएगी। इस क्रीम को सभी यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ वो लोग इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इसमें डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो। ठीक है जी, बस ऐसे आपने क्रीम को लगा लेना है और सो जाना है। फ्रेंड्स, अगर आप इस क्रीम को ऐसे ही लगाकर सो जाओगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कई लोग ऐसे भी होंगे आप में से जो अपने फेस के ऊपर कुछ लगाकर सो नहीं सकते, तो वो क्या करें, इसको थोड़ा सा हल्का कॉटन से उतार लें और उसके बाद सो जाएं। सुबह आप अपने फेस को सादे पानी से वॉश करें। कुछ दिन ऐसे करके देखिए, रिज़ल्ट खुद ब खुद आपको आपके सामने दिखाई देंगे। तो आप भी इस प्यारी सी अमेजिंग सी क्रीम को बनाएं, इसके बेनिफिट्स उठाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।